देखिए, वैसे तो WhatsApp पर अपडेट आते रहते हैं, अब बड़े-बड़े अपडेट होते हैं वो तो हमें पता चल जाते हैं, बट कुछ ऐसे छोटे अपडेट होते हैं जिसके बारे में हमें पता ही नहीं चलता, क्योंकि वो होते ही छोटे ना तो दिखाई नहीं देते। हाय दोस्तों, itech में आप सभी लोगों का स्वागत है। देखिए भाई, जब भी WhatsApp में कुछ नया अपडेट आता है तो कुछ लोग उससे खुश भी होते हैं और कुछ लोग नाराज भी होते हैं, क्योंकि कुछ अपडेट ऐसे होते हैं जो काफी यूजफुल होते हैं और कुछ अपडेट इतने बकवास होते हैं ना जो किसी भी काम के नहीं होते हैं। बट जो छोटे-छोटे अपडेट आते हैं ना भाई, वो बड़े ही काम के होते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको WhatsApp के कुछ ऐसे छोटे अपडेट बताने वाला हूं जिस पर अगर आप थोड़ा ध्यान देंगे ना तो वो आपके काफी काम आ सकते हैं। तो चलिए, यहां पर मैं आपका टाइम पास नहीं करता हूं, फटाफट से वीडियो स्टार्ट करके बता देता हूं कि वो कौन से छोटे-छोटे अपडेट हैं। तो बिना टाइम का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं itech. देखिए भाई, सबसे पहला जो अपडेट है वो खास तौर पर एडमिन के लिए। अब अगर आप किसी ग्रुप के एडमिन हैं तो भाई आपकी निकल पड़ी, क्योंकि अब आपके पास आ चुका है एक्स्ट्रा पावर। क्योंकि अब अगर आपके WhatsApp ग्रुप में कोई अनसन वीडियो शेयर कर देता है या फिर कोई फोटो शेयर कर देता है और आपको लगता है कि ये सही नहीं है, तो आप उसे डिलीट फॉर एवरीवन करेंगे ना, तो जितने भी आपके WhatsApp ग्रुप में मेंबर हैं उन सभी के डिवाइस में से वो फोटो या फिर वीडियो डिलीट हो जाएगा। हालांकि ये फीचर्स पहले WhatsApp के बीटा यूजर को दिया गया था, यानी कि जितने भी लोग WhatsApp का बीटा वर्जन यूज करते हैं उन्हें इस फीचर्स के बारे में पता होगा। बट अब इस फीचर्स को ग्लोबली रोल आउट कर दिया गया, यानी कि अब आप किसी भी WhatsApp के अंदर ये फीचर्स को देख सकते हैं। अगर आपको इसके बारे में पता था तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताना। इसके बाद का जो अपडेट है वो है फिल्टर को लेकर। अब फिल्टर के अंदर आपको एक और बटन देखने को मिल जाएगा अनरीड के नाम से। अब देखिए, होता ये है कि अगर आपको WhatsApp पर ढेर सारे लोग मैसेज करते हैं, बट कुछ मैसेज ऐसे होते हैं जिसे हम नहीं देख पाते, नहीं रीड कर पाते हैं, तो उन सभी मैसेज को जब हमें देखना होता है तो वो काफी नीचे चले गए होते हैं, मतलब हमें स्क्रोल करके ऐसे ऐसे करके नीचे देखना पड़ता है। बट अब आप सर्च बार में देखेंगे तो यहां पर अनरीड का बटन आ चुका है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो जितने भी ऐसे मैसेज है जिसे आपने अभी तक नहीं देखा है, नहीं पढ़ा है, तो वो सारे के सारे एक साथ में आ जाएंगे, मतलब एक ही लिस्ट में आ जाएंगे। तो एक तरह से ये अच्छा है कि यहाँ पर आपका टाइम भी बच जाएगा और देख भी पाएंगे आपके भाई किन किन के मैसेज अभी तक आपने नहीं पढ़े, तो आप इसे जरूर से चेक कीजिएगा। अब जो अपडेट मैं आपको बताने वाला हूं इसमें थोड़ा पावर हमें भी मिला है, यानी कि हम यूजर्स को भी मिला है। अब देखिए, होता यह कि अगर आप किसी को कोई फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट या फिर कोई मैसेज शेयर कर देते हैं, अब आपको लगता है कि नहीं यार मैसेज शेयर नहीं करना था, ये नहीं करना था, अब मुझे डिलीट करना है। अब डिलीट फॉर एवरीवन करना था, बट आप गलती से डिलीट फॉर मी कर देते हैं। अब डिलीट हो गया मैसेज, अब क्या करेंगे यार, डिलीट फॉर एवरीवन करना था, मी कर दिया, अब लोचा लग गया। अगर एवरीवन कर दिया होता तो उसके भी डिवाइस में से डिलीट हो जाता ना, बट अब मी कर दिया, आपके डिवाइस में से डिलीट हो गया। बट अब यहां पर थोड़ा सा ट्विस्ट है। अब है ट्विस्ट ये कि भाई देखिए, अगर डिलीट फॉर मी कर देते हैं आप, यानी कि खुद के डिवाइस से अगर आप डिलीट कर देते हैं तो नीचे आपको अंडू का ऑप्शन मिल जाएगा। अंडू पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आप अपनी गलती को सुधार सकते हैं, यानी कि आप दोबारा से आप उसे क्लिक करके डिलीट फॉर एवरीवन कर सकते हैं, यानी कि अब आप डिलीट करेंगे तो उसके भी डिवाइस से डिलीट हो जाएगा। तो एक अच्छी बात है कि यहां पर हमें गलती सुधारने के लिए एक नया ऑप्शन मिल चुका है अंडू के नाम से। तो अंडू का अंडू आप कर सकते हैं जब भी आपको लगे तब। अब जो अपडेट मैं आपको बताने वाला हूं, वैसे इसकी जरूरत हमें लॉकडाउन में थी बट तब मिला नहीं, अभी मिल रहा है। चलो कोई बात नहीं, देर से आए दुरुस्त आए। अब आप whatsapp के अंदर अपने वीडियो कॉल या फिर वॉइस कॉल की लिंक यानी कि उसका एक यूआरएल जनरेट कर सकते हैं। अब होगा ये कि अगर आप किसी के साथ मीटिंग करना चाहते हैं वीडियो कॉन्फ्रेंस या फिर वॉइस कॉल की, तो यहां पर आप अपने कॉल की एक लिंक जनरेट कर लें। इसके बाद आप इसे शेयर कर दें, जो भी बंदा उस पर क्लिक करेगा वो सीधा आपके साथ वीडियो कॉल के लिए या फिर वॉइस कॉल के लिए कनेक्ट हो जाएगा। और एक बार अगर आपने ये लिंक क्रिएट कर ली तो ये 90 दिन तक एक्सपायर नहीं होगी और साथ साथ में यहां पर 32 लोग जुड़ सकते हैं। तो अब अगर आपको किसी के साथ वॉइस कॉन्फ्रेंस या फिर वीडियो कॉन्फ्रेंस करना है तो भाई whatsapp के थ्रू कर लेना, बस आपको लिंक शेयर करनी होगी और लिंक पर क्लिक करते ही सीधे वो आपसे जुड़ जाएगा। हालांकि ये जो फीचर्स है ये whatsapp के सभी बीटा यूजर्स को नहीं मिला है, कुछ सीनियर बीटा यूजर्स हैं उन्हें ही मिला है, सभी बीटा यूजर्स को नहीं मिला है, बट बेहद ही जल्द ये आपको देखने को मिल जाएगा। अच्छा, ये कहां देखने को मिल जाएगा वो भी मैं आपको बता दूं। अगर आप अपनी कॉल की जो है कैटेगरी में जाएंगे तो ऊपर ही आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहां से आप लिंक को क्रिएट कर सकते हैं, चाहे वो वीडियो कॉल के लिए हो या फिर वॉइस कॉल के लिए हो, तो अपने हिसाब से आप उस लिंक को क्रिएट करके शेयर कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से मस्त अपडेट है, बट बहुत लेट आया। अब जो अपडेट मैं आपको बताने वाला हूं ये खास तौर पर लीव ग्रुप को लेकर है। देखिए ये काफी इंटरेस्टिंग है, मस्त आइटम है। देखिए अगर आप किसी ग्रुप में ज्वाइन है और आप उस ग्रुप को जैसे छोड़ते ना भाई, जितने भी ग्रुप के मेंबर है ना सभी को पता चल जाता है कि आपने ग्रुप को छोड़ दिया है। मगर इस अपडेट के आने के बाद ऐसा नहीं होगा। अब अगर आप किसी ग्रुप को छोड़ेंगे इस अपडेट के आने के बाद तो सिर्फ और सिर्फ ग्रुप एडमिन को ही नोटिफिकेशन मिलेगा कि आपने ग्रुप को छोड़ दिया है और किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने ग्रुप को छोड़ा है। मेरे हिसाब से ये अपडेट मस्त है भाई। मतलब आप ग्रुप छोड़ेंगे तो कोई बोलेगा नहीं यार तूने ग्रुप छोड़ दिया, मुझे पता चला तूने ग्रुप छोड़ दिया, क्यों ग्रुप छोड़ दिया, हाय क्यों ग्रुप छोड़ दिया, ग्रुप नहीं छोड़ना था, ग्रुप मस्त था भाई। ऐसे बहुत मैसेज आते हैं, तो अब ऐसे मैसेज है ना नहीं आएंगे, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने ग्रुप को छोड़ दिया है। सिर्फ एडमिन ही पता लगा पाएगा, यानी कि एडमिन को ही पता लगेगा कि आपने ग्रुप छोड़ा है। आप समझ गए ना इस अपडेट के बारे में, मस्त अपडेट है। बट ये जो अपडेट है ये पहले आईफोन वालों को मिलेगा, पता नहीं ये अपडेट सारे आईफोन वालों को क्यों पहले मिल जाते हैं। तो ये अपडेट जो है वो रोल आउट आईफोन के अंदर स्टार्ट हो चुका है, आईफोन वालों को मिलना स्टार्ट हो चुका है, सभी आईफोन यूजर्स को मिल जाएगा। इसके बाद एंड्रॉइड के लिए भी ये रोल आउट कर दिया जाएगा, यानी कि हमें थोड़ा सा ये लेट मिलेगा, बट हो सकता है कि एक दो दिन में मिलना स्टार्ट हो जाए। आप एक बार ट्राई करके देख लो, किसी ग्रुप को छोड़ के एडमिन को अगर नोटिफिकेशन मिल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं मिलता है तो फिर वापस ज्वाइन कर लेना, क्या दिक्कत है इसमें, थोड़ा ना पैसे लगते हैं। अच्छा, इसके बाद एक और अपडेट है जिसमें आपको बहुत ज्यादा दुआएं मिलेगी, बहुत दुआएं, आप सक्सेस हो जाओगे और वो दुआएं हमारी तरफ से होगी। बस आपको इस वीडियो को शेयर करना होगा अपने whatsapp के सभी ग्रुप में, ताकि सभी लोगों को इस अपडेट के बारे में पता चल जाए। वीडियो को लाइक नहीं किया होगा तो वीडियो को लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तब तक अपना ध्यान रखना दोस्तों, टेक केयर, बाय। शेयर कर देना वीडियो।